चलिए तो आज हम लोग बात करेंगे छत्तीसगढ सामान्य ज्ञान के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग छत्तीसगढ़ की मैप्स में स्थिति देख लेते हैं। देखिए इसमें भी दिख रहा है आपको मैप्स, ये आपका भारत है। एक बार अच्छे से मैप्स में देख लेते हैं, फिर बात करते हैं हम लोग। देखिए ये आपका छत्तीसगढ़, पता होना चाहिए आपको, पहले मध्य प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था छत्तीसगढ़, लेकिन सन 2000 में इसे अलग करके नया राज्य बनाया गया था। इसकी राजधानी रायपुर देख रहे हैं। सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आपके बनेंगे यही कि किन किन राज्यों से सीमा लगती है। तो मध्य प्रदेश से तो लगती ही है, इसकी आपकी उत्तर प्रदेश से भी लगती है, झारखंड से भी लगती है, उड़ीसा से भी लगती है और उसके बाद तेलंगाना से भी लगती है, देखिए, और आंध्र प्रदेश से भी लगती है और इसकी महाराष्ट्र से भी लगती है। सात राज्यों से सीमा लगती है इसकी। समझ में आया? तो ये है आपकी छत्तीसगढ़ की स्थिति। और बाकी आप देख ही रहे होंगे। मैं तो कहता हूँ हर राज्य को आप लोग क्रम से याद रख लीजिए, क्योंकि क्वेश्चंस इन्हीं से बनते हैं और एक ना एक क्वेश्चंस आता रहता है परीक्षाओं में। ये है आपका पूरा भारत, यहीं से दर्शन कर लीजिए। राज्य छत्तीसगढ़, राजधानी आपकी रायपुर। अगर महत्व की बात करें तो इसकी महत्व आदिवासी जाति यहाँ बहुल राज्य है, यानी कि आदिवासी जाति यहाँ पाई जाती है। खनिज और वन संपदा से संबंध संपन्न क्षेत्र है। क्षेत्रीय जनता की आशातीत अपेक्षाओं का प्रतीक भी है। नामकरण की बात करें कि छत्तीसगढ़ नाम कैसे पड़ा इसका, तो छत्तीसगढ़ों की संख्या के आधार पर इसका नाम छत्तीसगढ़ रख दिया गया। कलचुरी राजा चेदी वंशीय थे और उनका नाम चैदिसगढ़ कहलाता था। उनका जो राज्य हुआ करता था उसे आप लोग चेदी चैदिसगढ़ कहते हैं, जो कालांतर में आपका छत्तीसगढ़ के नाम से जाना गया। इसके अगर स्थापना की बात करें तो एक नवंबर सन 2000 को स्थापना हुई। याद रखिए मध्य प्रदेश से अलग करके छब्बीसवां राज्य बनाया गया था। किससे? मध्य प्रदेश से। पहले एमपी का हिस्सा हुआ करता था। क्षेत्रफल की बात करें तो एक लाख पैंतीस हजार एक सौ बानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। अगर जनसंख्या की बात करें तो दो करोड़ पचपन लाख पैंतासी पैंतालीस हजार एक सौ अंठानवे व्यक्ति हैं यहाँ की जनसंख्या। 2011 की जनगणना के अनुसार बात कर रहा हूँ, ठीक है। इनमें से आपके पुरुष हैं एक करोड़ अट्ठाईस हजार अट्ठाईस लाख बत्तीस हजार आठ सौ पंचानवे, महिलाएं हैं इसमें एक एक करोड़ सत्ताईस लाख बारह हजार तीन सौ तीन। अगर दशकीय वृद्धि की बात करें यानी कि 2001 से 2011 के बीच की वृद्धि, तो ये रही बाईस दशमलव छः प्रतिशत की वृद्धि देखी गई।
अगर हम लोग जनसंख्या घनत्व की बात करें तो एक सौ नवासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। कितने? एक सौ नवासी। अगर साक्षरता की बात करें तो सत्तर दशमलव तीन प्रतिशत साक्षरता है यहाँ की। इनमें से पुरुष पुरुष साक्षर हैं आपके अस्सी दशमलव तीन और महिलाएं हैं साठ दशमलव दो। इस प्रकार कुल साक्षर व्यक्ति हो गए एक करोड़ तिरपन लाख उन्यासी हजार नौ सौ बाईस, जिनमें आपके पुरुष हैं अट्ठासी लाख सात हजार आठ सौ तिरानवे, महिलाएं हैं पैंसठ लाख बहत्तर हजार उनतीस। स्त्री पुरुष अनुपात की बात करें यानी कि लिंग अनुपात की, तो ये नौ सौ इक्यानवे प्रति हजार पर है। मतलब आपके ये है कि नौ सौ इक्यानवे महिलाएं हैं प्रति हजार पुरुषों पर, इसे ही आप लोग लिंग अनुपात कहते हैं। संभाग की बात करें तो पांच संभाग हैं। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार बात कर रहा हूँ, दो हज़ार ग्यारह पांच संभाग है इसमें, बिलासपुर, रायपुर, बस्तर, दुर्ग, सरगुजा। जिलों की बात करें तो सत्ताईस जिले हैं। कितने? सत्ताईस जिले। गांव की बात करूं तो बीस हज़ार एक सौ छब्बीस हैं। यही आपको बता देते हैं कि जो छत्तीसगढ़ की विधानसभा सीटें हैं नब्बे, कितनी? नब्बे। और यहाँ जो लोकसभा सीटें हैं ग्यारह हैं। और राज्यसभा सीटों की अगर हम लोग बात करें तो पाँच हैं। कितनी? पाँच। विधानसभा नब्बे, लोकसभा ग्यारह और राज्यसभा पाँच। ठीक है, याद रखिए। मुख्य भाषा की अगर हम लोग बात करें तो हिंदी, छत्तीसगढ़ी और उर्दू भी यहाँ बोली जाती है। उच्च न्यायालय जो हाई कोर्ट है यहाँ का बिलासपुर है, हाई कोर्ट बिलासपुर है। अगर स्थिति की बात करें इसकी तो सत्रह डिग्री अड़तालीस मिनट उत्तरी अक्षांश से चौबीस डिग्री उत्तरी अक्षांश तक और अस्सी डिग्री चौदह मिनट पूर्वी देशांतर से चौरासी डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर तक आपका विस्तार है इसका। ठीक है, इसे याद रखिए। सत्रह अड़तालीस से चौबीस, अस्सी अस्सी चौदह से चौरासी पच्चीस, जिस तरह से आप याद हो सकता है याद रख लेना। अगर इसकी सीमा की बात करें तो उत्तर में आपका उत्तर प्रदेश लगता है, उत्तर पश्चिम में आपका मध्य प्रदेश लगता है, पश्चिम में आपका महाराष्ट्र लगता है, दक्षिण पश्चिम में आपका आंध्र प्रदेश, पूर्व पूर्व में आपका उड़ीसा तट, उत्तर पूर्व में आपका झारखंड लगता है। क्या लगता है? झारखंड लगता है।
ठीक है, इसकी सीमाओं की बात करें तो छह राज्यों से लगती है। कितने? छह राज्यों से। एक सेकंड रुकिए, याद रखिए ये सीमा छह राज्यों से तब लगती थी जब 2011 की जनगणना हुई थी, लेकिन जैसा कि आपको पता है कि 2014 में आपका नया राज्य बना था तेलंगाना, तो अब इसकी सीमा तेलंगाना के राज्य से भी लगती है, तो अब टोटल सात राज्यों से लगती है इसकी सीमा। ठीक है, वैसे 2011 की जनगणना के अनुसार अगर हम लोग देखें तो इसकी सीमा छह राज्यों से लगती थी आपकी, लेकिन अब सात राज्यों से। अगर इसके विस्तार की बात करें तो लंबाई इसकी पूर्व से पश्चिम की, पूर्व से पश्चिम की लंबाई 700 किलोमीटर है और चौड़ाई की बात करें तो उत्तर से दक्षिण की चौड़ाई इसकी 435 किलोमीटर है, 435। प्रमुख अगर इसके यहाँ के नगर देखे जाएं तो उसमें आपको मिलेंगे जैसे आपका बिलासपुर हो गया, दुर्ग, भिलाई, रायपुर। अगर नदियों की बात करें तो महानदी, गोदावरी, नर्मदा, रिहंद, इंद्रावती देखने को मिलेगी। ठीक है, अगर जलप्रपात जलप्रपात की बात करें हम लोग, चित चित्रकूट इंद्रावती नदी पर, सातधारा इंद्रावती, गुप्तेश्वर ये सावरी नदी पर स्थित है। प्रमुख वृक्ष की बात करें तो साल, आम, महुआ, जामुन, बांस, सागौन, तेंदू, अंजन, खैर देखने को मिलेगा यहाँ। मध्य दक्षिण पूर्वी और पश्चिमी रेलवे के प्रमुख जंक्शन यहाँ बिलासपुर और रायपुर देखने को मिलेगा, बिलासपुर, रायपुर। अगर हवाई अड्डे की बात करें तो रायपुर, जगदलपुर, बिलासपुर हवाई अड्डा दिल्ली, मुंबई, कोलकाता केंद्रों से जुड़ा हुआ है आपका। अगर यहाँ आकाश बाड़ी आकाशवाणी प्रसारण केंद्र की बात करें तो चार हैं, रायपुर, जगदलपुर, बिलासपुर, रायगढ़। आकाशवाणी प्रसारण की भाषा की बात करें हम लोग तो आपको देखने को मिलेगा यहाँ हिंदी में छत्तीसगढ़ी, उड़ीसा, उड़िया सॉरी, हल्बी, गोंडी। हिंदी, छत्तीसगढ़ी, उड़िया, हल्बी, गोंडी। ठीक है, उच्च शक्ति के दूरदर्शन रिले ट्रांसमीटर केंद्र की बात करें तो ये रायपुर में देखने को मिलेगा आपको, और जगदलपुर, रायपुर और जगदलपुर। कला संस्कृति की बात करें, आर्ट एंड कल्चर की, तो खिलौने, मिट्टी के आकर्षक बर्तन, लाख के सामान, लकड़ी के काम, जरी का काम, चमड़े का काम, धातु के बर्तन राज्य के प्रमुख हस्तकला निर्माण में यहाँ देखे जाते हैं। अगर प्रमुख बोलियों की बात करें हम लोग यहाँ कौन कौन सी बोली बोली जाती है, तो इसमें आपको आपने, आपको देखने को मिलेगा छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ी, रायपुर दुर्ग, बस्तर, राजनांदगांव, सरगुजा, बिलासपुर, हल्बी, गोंडी, मांडी, भतरी बस्तर क्षेत्र में देखने को मिलेगी। ठीक है, छत्तीसगढ़ी आपकी रायपुर दुर्ग, बस्तर, राजनांदगांव, सरगुजा, बिलासपुर में, हल्बी, गोंडी, मांडी और भतरी ये आपकी बस्तर क्षेत्र में देखने को मिलेगी। अगर प्रमुख समारोह और उत्सव की बात करें तो चक्रधर समारोह ये रायगढ़ में, रहस्य समारोह ये बिलासपुर में, पंडवानी प्रसंग ये संपूर्ण क्षेत्र में होता है। पर्यटन की बात करें तो कबरा गुफाएं ये आपकी रायगढ़ में, जोगीमारा की गुफाएं रायगढ़, सरगुजा। और धार्मिक एवं प्राकृतिक रमणीय स्थलों की बात करें तो भोरम देव की प्राचीन मंदिर रायपुर जबलपुर सड़क मार्ग पर है। बिमलेश्वरी मंदिर ये डोंगरगढ़ में है। चित्रकूट जलप्रपात एक जगदल जगदलपुर में आपको देखने को मिलेगा। लोक नृत्य सुआ नृत्य, कर्मा नृत्य, डंडा या फिर रहस्य नृत्य, राउत नृत्य, सरगुल सरहुल नृत्य, बार नृत्य, नाचा नृत्य, घासिया बाजा नृत्य, पथी नृत्य ये आपके प्रमुख नृत्य देखने को मिले यहाँ। नृत्य। जनजातियों के विशेष पर्व की बात करें, दंतेश्वरी ये बस्तर की जनजातियों द्वारा, मेघनाथ ये गोंड जनजाति द्वारा, रसनवा ये बेंगा जनजाति द्वारा, ककसार ये अबू झमनिया झमनियों द्वारा ये विशेष पर्व मनाए जाते हैं। व्यक्ति की बात करें तो प्रमुख व्यक्ति तो मोतीलाल वोरा, चंदूमल चंद्राकर, विद्याचरण शुक्ल, राजेंद्र प्रसाद शुक्ला, बिरजू महाराज, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, ये सभी यहीं के थे छत्तीसगढ़ के। प्रमुख मेल की बात करें तो राजिम का मेल रायपुर रायपुर, चंपारण का मेल रतनपुर का मेल बिलासपुर, खल्लारी का मेला महासमुंद, दंतेश्वरी का मेला दंतेवाड़ा में, ये सभी आपके मेले लगते हैं। ठीक है, यहाँ विधानसभा यहाँ एक सदा सदनात्मक है, यानी कि केवल विधानसभा है, विधान परिषद यहाँ नहीं देखने को मिलेगी। वैसे भी हम लोग पहले देख चुके हैं शुरू में, इनकी लोकसभा संख्या ग्यारह है, विधानसभा नब्बे और राज्यसभा पाँच है। राज्य दिवस आपका एक नवंबर को मनाया जाता है, क्योंकि आपको पता होगा एक नवंबर 2000 को, सन 2000 को छत्तीसगढ़ की स्थापना की गई थी। राजकीय पशु जंगली भैंसा, राजकीय पक्षी पहाड़ी मैना, राजकीय वृक्ष साल। प्रथम मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति डब्ल्यू ए शेषक इसके प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे।
ये आपकी जनजातियां हैं, जैसा कि आप सभी को पता है कि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा जनजातियां आपको देखने को मिलेंगी। जनजाति हो गई, उपजनजाति हो गई, निवास स्थल हो गया इनका। गोंड, इसकी जनजाति उप उपजनजाति है इसमें प्रधान, अगरिया, ओझा, नगारची, सोलहास। इसका निवास स्थान है कांकेर, बस्तर, दांतेवाड़ा। बैगा, इसकी उपजाति है बिंजवार, नरौतिया, भरौतिया, नाहर, रे मैना, काड़ मैना। इसका निवास स्थान है बिलासपुर, राजनंदगांव। कोरबा, इसकी उपजनजातियां हैं पहाड़ी, कोरबा, दिहारिया। निवास स्थल है सरगुजा, रायगढ़, जसपुर, बिलासपुर, जांजीबार, जांजगीर। उराव, इसका उपजातियां हैं इसमें आपको कुरुख, धनका, धांगर, कोंडा। निवास स्थान मिलेगा रायगढ़, सरगुजा, जसपुर। हलबा, इसकी उपजाति है हनवी, बस्तरिया, छत्तीसगढ़िया, कांकेर, दंतेवाड़ा। रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, ये यहाँ निवास करती हैं। फिर आपका भतरा, इसकी उपजातियां हैं समभतरा, अमनेत, पित। ये बस्तर और रायपुर में आपको देखने को मिलेगी। कंवर, कमर, ये आपकी कनकार, तनवार, कमालवंशी, दूध कंबर, पैकारा कोरिया, रायगढ़, ये सभी इसकी उपजातियां हैं। छत्तीसगढ़ के पहाड़ी क्षेत्रों में देखने को मिलेंगी। बिलासपुर, जसपुर, सरगुजा, रायपुर, जांजगीर में देखने को मिलेगी आपको। फिर है कमार, ये आपको बिलासपुर, जांजीगुर, जांजगीर, दुर्ग, रायगढ़, जसपुर, कोरिया, सरगुजा में देखने को मिलेगी। माडिया, ये अबूझ माडिया में बस्तर में देखने को मिलेगी। ठीक है। फिर है आपके विद्यालय, क्या है विद्यालय? इंदिरा गांधी संगीत कला विश्वविद्यालय खैरागढ़ में, इसकी स्थापना 1956 में की गई थी। जब मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ एक थे तब की गई थी, लेकिन आपको पता है कि सन 2000 में छत्तीसगढ़ को अलग कर दिया गया, तो ये छत्तीसगढ़ वाले हिस्से में पहुंच चुका है। पंडित रविशंकर विश्वविद्यालय रायपुर में, इसकी स्थापना 1964 में की गई। गुरु घासीदास विश्वविद्यालय बिलासपुर में उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना की गई। इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय रायपुर में स्थापना उन्नीस सौ सत्तासी में की गई, उन्नीस सौ सत्तासी में। अगर हम लोग राज्य में चिकित्सा महाविद्यालय रायपुर में है, जिसका नाम Jawaharlal Nehru medical memorial medical college Raipur है। शासकीय आयुर्वेदिक महाविद्यालय रायपुर में देखने को मिलेगा। पशु चिकित्सा महाविद्यालय अंजोरा जिला में देखने को मिलेगा। इंजीनियरिंग महाविद्यालय रायपुर बिलासपुर में, जगदलपुर भिलाई में देखने को मिलेगा आपको।
और आसपास की हम लोग अगर विद्यालयों की बात करें इसमें तो आपको Bhilai institute of technology Bhilai में, Chhatrapati Shivaji institute of technology Durg में मिलेगी देखने को, Christiao college of engineering and technology Bhilai में देखने को मिलेगी, Rungta college of engineering and technology ये भी आपको भिलाई में देखने को मिलेगा, रायपुर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी ये भी आपको रायपुर में देखने को मिलेगी, Shri Shankaracharya college of engineering ये भी आपको भिलाई में देखने को मिलेगा। स्वपोषित विश्वविद्यालय की बात करें, सौ सौ वित्त पोषित विश्वविद्यालय इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी गुरु घासीराम विश्वविद्यालय ये बिलासपुर में देखने को मिलेगा। अगर हम लोग बात करें यहाँ की कृषि यानी कि उपज के हिसाब से क्या उत्पादक क्षेत्र हैं, कहाँ है, चावल दुर्ग, रायपुर, राजनांदगांव, बिलासपुर, सरगुजा, बस्तर में देखने को मिलता है। गन्ना, धान का कटोरा भी आपने सुना होगा, चावल अधिक पैदा होता है इसलिए धान का कटोरा भी कहते हैं इसे छत्तीसगढ़ को। गन्ना आपका रायपुर में, बिलासपुर, बस्तर में देखने को मिलेगा। तुअर, अरहर राजनांदगांव, कवर्धा, रायपुर, सरगुजा, दुर्ग, बिलासपुर में देखने को मिलेगा। सरसों की बात करें तो कोरिया, दंतेवाड़ा, वाड़ा, सरगुजा में देखने को मिलेगा। बाजरा ये बस्तर संभाग, रायगढ़, जसपुर में देखने को आपको मिलेगा। अलसी राजनांदगांव, कवर्धा, दुर्ग, रायपुर में देखने को। चना बिलासपुर, राजनांदगांव, कवर्धा, दुर्ग, जांजी जांजगीर में देखने को मिलेगा। मूंग रायगढ़, जसपुर, रायपुर, बिलासपुर में देखने को मिलेगा ये, ठीक है। खनिज उत्पादक अगर क्षेत्र की बात करें, उत्पादन क्षेत्रों की, ये खनिज हो गए छत्तीसगढ़ के उत्पादन क्षेत्र हो गए। मैग्नीज क्या हो गए, मैग्नीज बिलासपुर, कांकेर, बस्तर, दंतेवाड़ा। बॉक्साइड रायपुर, रायगढ़, सरगुजा, बिलासपुर, कोरबा, कवर्धा, बस्तर। कोयला आपका कोरिया, सरगुजा, रायपुर, बिलासपुर, रायगढ़, जसपुर। लोहे अयस्क की बात करें तो बस्तर, सरगुजा, कांकेर, दंतेवाड़ा, दुर्ग। तांबा, तांबा की बात करें तो बस्तर, राजनांदगांव, बिलासपुर, कांकेर। चूना पत्थर रायगढ़, बिलासपुर, दुर्ग, रायपुर, जसपुर, दंतेवाड़ा, कांकेर। डोलोमाइट की बात करें तो बिलासपुर, दुर्ग, रायपुर, बस्तर, रायगढ़, जांजगीर, चंपा। अभ्रक की बात करें तो जसपुर, जगदलपुर। यूरेनियम की बात करें तो सरगुजा, बिलासपुर, दुर्ग। हीरा आपका रायपुर, बस्तर में देखने को मिलेगा, यहाँ से उत्पादन होता है। सेलीमिनाइट बस्तर, दंतेवाड़ा।
याद रखिए उत्पादन किसी चीज़ का होता है, जैसे इनका खनन होता है। क्या होता है? खनन होता है। अगर आप उत्पादन शब्द यहाँ यूज करेंगे तो मुझे लगता है बेस्ट नहीं होगा। एस्बेस्टॉस बस्तर में, दुर्ग में देखने को मिलेगा। टिन अयस्क ये आपके बस्तर और दंतेवाड़ा में देखने को मिलेगा। कोरंडम कुचनूर बस्तर रायपुर दंतेवाड़ा में। गेरू सरगुजा बस्तर रायगढ़ राजनांदगांव में देखने को मिलेगा। फ्लोराइट राजनांदगांव रायगढ़ जय रायपुर में देखने को मिलेगा। फिर आपके राज्य में केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र और राज्य के सार्वजनिक क्षेत्र और कृषि उद्योग विकास निगम द्वारा स्थापित उद्योगों का विवरण। दक्षिण पूर्वी रेल वैगन वर्कशॉप रायपुर में देखने को मिलेगी। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में हुई। विवरण मालगाड़ी के डिब्बों की मरम्मत होती है। Bhilai steel plant Messrs Hindustan steel limited Bhilai Nagar में मिलेगी, दुर्ग में। स्थापना 1955 में की गई। यहाँ आपका कच्चा लोहा इस्पात आदि का काम होता है। भारतीय एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड कोरबा में है। 1965 में यहाँ बनाई गई, ये एल्यूमिनियम से संबंधित है। फिर आपका Mandar cement works cement corporation of India Mandar Raipur 1970-71 में बनाई गई। Portland cement Korba super thermal power station NTPC Korba में 1978 में इसकी स्थापना की। विद्युत उत्पादन इसका काम है। South eastern coalfields limited Bilaspur उन्नीस सौ छियासी सत्तासी। उत्पादित वस्तुएं हैं कोयला। क्या है? कोयला। अब हम बात कर लेते हैं राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य। इससे भी आपके क्वेश्चन पूछते रहते हैं। ये नाम हो गया, इनका क्षेत्रफल हो गया बाईस किलोमीटर में, जिला हो गया और मुख्य वन्य प्राणी इसमें जो पाए जाते हैं उनका नाम। इंद्रावती, इसका क्षेत्रफल है एक हजार दो सौ अंठावन दशमलव सैंतीस वर्ग किलोमीटर। ये आपके दंतेवाड़ा में देखने को मिलेगा जिले में। यह आपके बाघ, तेंदुआ, बारहसिंगा, जंगली भैंसा, चीतल, सावर, गौर, कृष्णमृग, मात्रक मृग, जंगली कुत्ता आदि देखने को मिलेंगे। कांकेर घाटी, इसका क्षेत्रफल 200 वर्ग किलोमीटर है। यह आपके जगदलपुर में देखने को मिलेगा, बस्तर में। यह आपका बाघ, तेंदुआ, सावर, चीतल, पहाड़ी मैना देखने को मिलेगी इसमें। कोटरू, इसका क्षेत्रफल चार दशमलव पैंतालीस वर्ग किलोमीटर है, कांकेर में देखने को मिलेगा। इसमें आपका जंगली भैंसा देखने को मिलता है। गुरु घासीराम, इसका क्षेत्रफल है चौदह सौ चालीस दशमलव सात सौ पाँच वर्ग किलोमीटर। सरगुजा और कोरिया में देखने को मिलेगा ये इसका विस्तार। बाघ, तेंदुआ, चीतल, नीलगाय, चिंकारा इसमें पशु देखने को मिलेंगे जानवर आपको। अगर अभ्यारण्य की बात करें तो ये अभ्यारण्य हो गया, इनके नाम, क्षेत्रफल हो गया, जिला हो गया, मुख्य वन्य प्राणी हो गया इसमें पाए जाने वाले। उदंती, इसका क्षेत्रफल है दो सौ सैंतालीस दशमलव उनसठ वर्ग किलोमीटर। ये आपका रायपुर में देखने को मिलेगा आपको। बाघ, तेंदुआ, जंगली भैंसा, चीतल, भालू, गौर और सावर जंगली सुअर आदि आपको देखने को मिलेंगे। अचानक अचानक मार, इसका क्षेत्रफल पाँच सौ इक्यावन दशमलव पचपन वर्ग किलोमीटर है। सरगुजा में देखने को मिलेगा। इसमें आपको बाघ, तेंदुआ, चीतल, सांबर, गौर, भालू, जंगली सुअर आदि देखने को मिलेगा। तमोर पिंगला, क्षेत्रफल इसका छः सौ आठ दशमलव बावन वर्ग किलोमीटर। सरगुजा इसका जिला है, जिले में मिलेगा ये। यहाँ आपको बाघ, तेंदुआ, साबर, चीतल, नीलगाय, भालू देखने को मिलेगा। सीता नदी, इसका क्षेत्रफल पाँच सौ पचपन दशमलव पचपन वर्ग किलोमीटर है। ये आपको रायपुर में भी मिलेगा देखने को, धमतरी दो जगह इसका विस्तार मिलेगा। बाघ, तेंदुआ, सावर, चीतल, भालू देखने को मिलेगा। समरसात, ये चार सौ तीस दशमलव छत्तीस वर्ग किलोमीटर है, सरगुजा में है ये। ये आपको बाघ, तेंदुआ, सावर, चीतल, भालू देखने को मिलेंगे। फिर आपका पामेन, इसका क्षेत्रफल दो सौ बासठ वर्ग किलोमीटर है, दांतेवाड़ा में देखने को मिलेगा ये विस्तार इसका। जंगली भैंसा यहाँ देखने को मिलेगा। गौमरदा, गौमरदा ये इसका क्षेत्रफल दो सौ सतहत्तर दशमलव बयासी वर्ग किलोमीटर है, रायगढ़ में देखने को मिलेगा। तेंदुआ, सावर, गौर, चीतल, भालू यहाँ के प्रमुख वन्यजीव हैं। बड़न वड़न बड़न वपारा बड़नवापारा जो भी हो, दो सौ चवालीस दशमलव छियासठ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। महासमुंद और रायपुर जिले में फैले हुए हैं। यहाँ आपको बाघ, तेंदुआ, चीतल, गौर, भालू, मुंजक, हिरन, चौसिंगा देखने को मिलेगा। भैरमगढ़ एक सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर में, दांतेवाड़ा बाघ, तेंदुआ, जंगली भैंसा, सावर, चीतल देखने को मिलेगा। बादलखोल एक सौ चार दशमलव पैंतालीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। जसपुर क्या है, जसपुर में देखने को मिलेगा ये जिले में। बाघ, तेंदुआ, चीतल, सांबर, गौर, भालू, मुंजक, हिरन देखने को मिलेंगे इसमें। भैरमदेव ये आपका एक सौ तिरसठ दशमलव अस्सी वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, कवर्धा में। बाघ, तेंदुआ, चीतल, सांबर, नीलगाय यहाँ आपको देखने को मिलेगी। तो ये कहानी थी आपकी छत्तीसगढ़ की पूरी, ठीक है। ये तो नहीं कह सकता हूँ कि पूरी तरह से छत्तीसगढ़ आपका कवर हो जाता है, लेकिन आप अगर बाहर ही हैं और वहाँ के कोई एग्जाम दे रहे हैं तो इतना पढ़ के जा सकते हैं आप लोग, ठीक है। क्योंकि देखिए जो उस स्टेट में रहता है, आप सोचिए बिहार में जाकर आप लोग टॉप कर जाएं बिहार सामान्य ज्ञान में, तो ये संभव नहीं है, क्योंकि वहाँ का जो लोग स्थानीय है वो आपसे कुछ ज़्यादा जानता होगा वहाँ के बारे में। तो इस तरह से आपको देखते रहना है।